Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Hindi का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन ही पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन सर आपके सामने, दिवसावसन का समय मेघ में आसमान से उतर रही है, वह संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे धीरे, में कौन सा अलंकार है? तो देखो, अगर हम यहाँ पर अलंकार की बात करें सर कि यहाँ पर अलंकार कौन सा होगा, तो यहाँ पर हो जाएगा, देखो सी शब्द आया, यही वाचक शब्द से हम पहचान गए कि यहाँ पर उपमा अलंकार होगा। माला फेरत युग गया, फिरा न मन का फेर, कर का मन का डारी दे, मन का मन का फेर, यहाँ पर कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर सर आपका यमक अलंकार होगा, मन का मन का फेर। एक मन का मतलब मोती और एक मन का मतलब अपना मन, समझ रहे? जहां एक शब्द कई बार आए और अर्थ अलग अलग हो, वहीं पर आपका यमक अलंकार। मुख वाल रवि सम, सम से समझ गया मैं तो कि यहाँ पर कौन सा अलंकार है। मुख बाल रवि सम, लाल होकर ज्वाला सा बाधित हुआ, सा सम, ये सभी वाचक से वाचक शब्द आपको उपमा अलंकार में देखने को मिलेंगे। पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द आपको बताना है, कौन सा तत्सम शब्द है? घोषणा, घोषणा शब्द जो है वो एक तत्सम शब्द है, चौथा option correct. Question number five में भी आपको तत्सम शब्द बताना है सर, कौन सा तत्सम शब्द है? श्यामल, श्यामल शब्द जो है वो एक तत्सम शब्द है, पहला option correct. Question number six, आपको इसमें तद्भव शब्द बताना है, कौन सा तद्भव शब्द है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर, जल्दी बताइए। चकबा, चकबा शब्द जो है वो एक तद्भव शब्द है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। तद्भव शब्द आपको बताना है सेवन में, कौन सा तत्सम शब्द है, सॉरी तद्भव शब्द। सावन शब्द जो है वो तद्भव शब्द है। अथ का विलोम शब्द क्या होता है सर? अथ का जो विलोम शब्द होता है वो क्या होता है? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका इति, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। आप सभी लोग जानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी पीटी में भी Hindi आना है, यूपीएसआई में तो आना ही है, साथ ही साथ बम्पर वैकेंसी आई है यूपी सॉरी SSC GD में, और SSC GD में भी आपकी Hindi आना है। तो मैं SSC GD के लिए एक बेहतरीन आपको प्रैक्टिस बुक बता रहा हूं, जिसको आप परचेज कर सकते हैं या तो ऑफलाइन मार्केट से या डिस्क्रिप्शन में जो लिंक प्रोवाइड करवा रहा हूं उससे, जैसा भी आपका मन हो आप वहीं से ही परचेज कर सकते हैं, कोई भी कहीं भी दिक्कत नहीं है मुझे, ठीक है। चलिए वो बुक के बारे में देख लीजिए, फिर आपकी आगे इच्छा है।
दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं SSC GD में बम्पर वैकेंसी आई है और ऐसे मौके बार बार नहीं आते, और मौके को जब आपके सामने आया है उस मौके को हमको किस तरीके से लेना है कि हम अपनी एक सीट सुनिश्चित कर पाएं, वो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको किस तरीके से SSC GD में एक अपनी सीट सीट सुनिश्चित करना है और वर्दी पहनना है। ठीक है, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए SSC GD के through CRPF, BSF, SSB, CISF, ITBP, NIA, Assam rifle, इन सभी में आपको जॉब जो है वो दी जाती है। ठीक है, आप कोई भी टॉपर का इंटरव्यू उठा करके देख लीजिए, चाहे वनडे एग्जाम के टॉपर के इंटरव्यू देख लीजिए, चाहे यूपीएससी लेवल के टॉपर का भी इंटरव्यू देख लीजिए, सभी लोग एक ही बात बोलेंगे कि कोई भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उस एग्जाम के लास्ट ईयर के पेपर देखो, उसके अकॉर्डिंग फिर जो भी बुक या जो भी पब्लिकेशन आपको सेट प्रोवाइड करवा रहा है, प्रैक्टिस सेट, उसको देखो, फिर अपनी तैयारी को बेहतर करते चलो। ठीक है, तो भैया यही आपका है पब्लिकेशन चक्षु पब्लिकेशन, जो कि इसी बात को ध्यान में रखते हुए देखो 20 प्रैक्टिस सेट लेकर के आया है इस बुक में और 8 सॉल्व पेपर हैं। सॉल्व पेपर सर कौन से? जो आपके लास्ट ईयर पेपर हो सके हैं 2011, 2012, 2013, 2015 और 2019 जीडी के, उनमें जितने भी क्वेश्चंस पेपर बन बन चुके हैं वो सारे इस बुक में समाहित हैं और 3200 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न जो है वो उपलब्ध हैं। सबसे अच्छी बात क्या है बुक की वो देख लो। जैसे आपने ये वाला सेट पेपर लगाया, ठीक है, इसमें देख लीजिए 100 क्वेश्चंस होते हैं, Hindi और English आपकी ऑप्शनल है। जो English वाले हैं तो वो English को अटेम्प्ट कर सकते हैं और जो Hindi वाले हैं तो देखो Hindi का पोर्शन बिल्कुल अलग से दे दिया, वो Hindi को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब सबसे अच्छी बात क्या है सर, यहाँ पर आंसर की दे दी। हर बुक को जो खास बुक बनाती है वो इसलिए बनाती है क्योंकि इसमें व्याख्या सहित हल दिया, बस यही चीज़ इस बुक को खास बना देती है। तो मैं आपसे कहूँगा कोई भी बुक परचेज करो, ऐसा नहीं है कि मैं ये बता रहा हूँ आपको, जो आपके लिए अच्छा होता है वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। अब जो भी आपको बुक परचेज करना है वो आपके ऊपर निर्भर है, लेकिन उसमें ये देख लेना कि व्याख्या सहित हल दिया हुआ है पीछे या नहीं दिया हुआ है। हर बुक में नहीं मिलेगा, इसलिए तो आप लोगों को चक्षु पब्लिकेशन की बता रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देख लेना। अब आप सोच रहे हैं सर लिंक प्रोवाइड करवा रहे, जरूर सर का कोई फायदा होगा। अरे भैया कोई फायदा नहीं है, ऑफलाइन मार्केट में भी अवेलेबल है ये बुक, तो ऑफलाइन मार्केट से भी ले सकते हो, आपके ऊपर निर्भर है, है ना। जो भी अपने जहां भी रह रहा हो ऑफलाइन मार्केट से परचेस कर सकते हो, कोई भी दिक्कत दिक्कत नहीं है। अभी इनकी ये दो बुक आई हैं, है ना, एक तो आपका SSC GD ये वाली आई है प्रैक्टिस सेट वाली, और ये संपूर्ण गाइड बुक है। तो जो भी आपको अच्छी लगे परचेस कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वरना ऑफलाइन मार्केट से देख लेना, वो आपके ऊपर निर्भर है। लेकिन मैं अपनी वीडियो में उन्हीं बुक्स को बताता हूँ जो आप लोगों के लिए अच्छी होती हैं, तो बता रहा हूँ जैसा ठीक आप, आप जैसा आपको अच्छा लगे वैसा आप कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन सर आपके सामने, पराक्रम का विलोम शब्द आपको बताना है कि पराक्रम का विलोम शब्द क्या होगा। वीरता, वीरता जो है ये पराक्रम का विलोम शब्द होगा, पहला ऑप्शन करेक्ट। कीर्ति का विलोम शब्द आपको बताना है, कीर्ति का विलोम शब्द क्या होगा। कीर्ति का विलोम शब्द होगा सर अपकीर्ति, पहला ऑप्शन करेक्ट। शुद्ध वर्तनी आपको बताना है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में।
दूषित, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में ही वही काम करना है, विपुल, पहला ऑप्शन करेक्ट। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द आपको बताना है। फोर्टीन, बुनियाद, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। जिसके आर पार देखा जा सके वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? तो सही आंसर होगा सर पारदर्शी, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। कांटों से भरा हुआ वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? कंठ का कीर्ण, चौथा ऑप्शन करेक्ट। जो सब कालों में हो, जो सब कालों में हो उसको क्या बोलेंगे? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? सार्वकालिक, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। जात रूप पर्यायवाची है किसका? तो जात रूप शब्द जो है वो किसका पर्यायवाची है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा सर? स्वर्ण का, तीसरा option correct. Next question sir आपके सु, सुवर्ण का आपका जात रूप पर्यायवाची है। चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द बताना है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में, सिंपल है ये तो बता दोगे। शशि चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द है। तालाब पर्यायवाची है किसका? आज के टेस्ट में वोकैब ज्यादा है, पुष्कर का, पहला ऑप्शन करेक्ट। आदि ग्रंथ किसकी रचना है? गुरु अर्जुन देव की, चौथा ऑप्शन करेक्ट। स्मृति की रेखाएं किसकी रचना है? महादेवी वर्मा की, तीसरी ऑप्शन करेक्ट। वस्तु स्थान भाव या विचार के घोतक शब्द क्या कहते हैं? संज्ञा शब्द कहते हैं सर, पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से संज्ञा शब्द का चयन कीजिए, कौन सा संज्ञा शब्द है? भूगोल एक संज्ञा शब्द है, चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस समय हमारे देश पर कई प्रकार के अंतर्राष्ट्रीय फिल इन द ब्लैंक्स हैं, तो इस समय हमारे देश पर कई प्रकार के अंतर्राष्ट्रीय ऋण हैं, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। इस समय सार्वजनिक क्षेत्र के फिल इन द ब्लैंक्स की दशा बहुत अच्छी नहीं है, तो इस समय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों की दशा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। किसी भी शब्दों के फिल इन द ब्लैंक्स में बहुत सावधानी बरतनी चाहिए, किसी भी शब्दों के प्रयोग में बहुत सावधानी बरतनी चाहिए, चौथा ऑप्शन करेक्ट। हंसता हुआ चेहरा एक ऐसा फिल इन द ब्लैंक्स है जिसमें मन की निर्मल भावनाएं प्रतिबिंबित होती हैं, तो हंसता हुआ चेहरा एक ऐसा मुकुर है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। वृद्ध भिखारी दो रोटी खाकर फिल इन द ब्लैंक्स हो गया, तो वृद्ध भिखारी दो रोटी खाकर तृप्त हो गया, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। अंग अंग ढीला होना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है?
तो सही आंसर हो जाएगा सर बहुत थकना, तीसरा ऑप्शन करेक्ट है। अक्ल मारी जाना, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? सही आंसर हो जाएगा आपका बुद्धि भ्रष्ट होना, पहला ऑप्शन करेक्ट है। अंक भरना, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका स्नेह करना, चौथा ऑप्शन करेक्ट है। फटे में पाँव दफ्तर में नाव, इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा बिना सोचे समझे कार करके मुसीबत झेलनी पड़ती है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। खिसियानी बिल्ली खम्बा नोचे, इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? तो सही आंसर होगा सर आपका अपनी शर्म छिपने के लिए व्यर्थ झुंझलाना, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। अवधि का समानार्थी शब्द क्या होगा? अवधि का समानार्थी शब्द होगा सर समय, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। छो का समानार्थी शब्द आपको बताना है, छो का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका ममता। और लास्ट क्वेश्चन, अध्यापिका शब्द का पुल्लिंग क्या होगा? बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, आराम से आप इस क्वेश्चन का आंसर बताओगे, क्योंकि बाकी के तीन क्वेश्चंस आपके गद्यांश में चले गए, इसलिए आप मान के चल रहे हैं कि ये पूरे चालीस ही क्वेश्चंस का टेस्ट है और इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे लगभग चालीस Hindi के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले exam UP triple S C P UPSI के लिए और UP triple S C PET के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।